सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HEALTH JAGRAN में। मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूट्रिशन ज्ञान। दोस्तों, अरारोट या एरोरूट तकनीकी रूप से अपने आप में एक पौधा नहीं है, बल्कि एक प्रकार का स्टार्च है जो आसानी से कई अलग अलग पौधों और राइजोम की जड़ों से प्राप्त किया जा सकता है। इसमें मौजूद स्टार्च के कारण यह 7000 से अधिक वर्षों से उपयोग किया जा रहा है। विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए आटा या मकई की जगह इसका उपयोग किया जाता है। इसके हल्के और अद्भुत स्वाद के अलावा अरारोट पोषक तत्व, विटामिन और खनिजों का एक अच्छा स्रोत है। तो आइए जानते हैं अरारोट खाने के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर 1, ब्लड सर्कुलेशन के लिए। अरारोट में पाए जाने वाले समृद्ध पोषक तत्वों में कॉपर और आयरन बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है। यह रक्त परिसंचरण में वृद्धि करके आपके शरीर की अंग प्रणालियों और ऊपरी हिस्से में ऑक्सीजन को प्रोत्साहित करते हैं, जो आपके ऊर्जा के स्तर को बढ़ाते हैं। नंबर 2, मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाएं। अरारोट में विटामिन बी की उच्च मात्रा पाई जाती है। यह एक महत्वपूर्ण एंजाइमेटिक और मेटाबॉलिज्म पदार्थ बनाती है। हार्मोनल रिलीज से लेकर शरीर में प्रक्रियाओं को नियमित रखने में विटामिन बी बहुत महत्वपूर्ण होती है। इसलिए मेटाबॉलिज्म में सुधार करने के लिए अरारोट का सेवन बहुत ही लाभकारी होता है। नंबर 3, प्रेगनेंसी में। अरारोट में मौजूद फोलेट आपके और आपके होने वाले बच्चे के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। अध्ययनों से पता चला है कि जो महिलाएं मां बनने वाली हैं उनके लिए फोलेट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह उनके अजन्मे बच्चे में न्यूरल ट्यूब दोष को रोकने में मदद करता है। नंबर 4, वेट लॉस। इसमें मौजूद आहार फाइबर के कारण आपको जल्दी से भूख नहीं लगती है, जिससे आप बार-बार खाने से बच जाते हैं। इसलिए वजन कम करने वाले लोगों के लिए यह बहुत ही अच्छा आहार है। नंबर 5, पाचन को बेहतर रखने में मददगार है। आहार फाइबर हमारी पाचन प्रक्रिया के सबसे महत्वपूर्ण हिस्सों में से एक है, क्योंकि यह एक कुशल तरीके से आंतों के माध्यम से भोजन को स्थानांतरित करने में मदद करता है। नंबर 6, हृदय को स्वस्थ रखें। अरारोट में बहुत अच्छी मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, जिसका मतलब है कि यह दिल से संबंधित समस्याओं के खिलाफ रक्षा करने में मदद करता है। नंबर 7, स्किन के लिए। इसके स्टार्च को पाउडर और मॉइस्चराइजर्स के रूप में भी उपयोग किया जाता है। यह कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में प्रयोग किया जाता है और यह कुछ सक्रिय तत्वों को सक्षम बनाता है, क्योंकि इसमें नमी को अवशोषित करने के बहुत अच्छे गुण होते हैं। त्वचा को चिकना बनाने के लिए इसे पाउडर के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है।
नंबर 8, बालों का विकास करें। इसमें मौजूद पोषक तत्वों के कारण यह बालों की देखभाल के लिए लाभकारी होता है। अन्य अवयवों के मिश्रण के साथ अरारोट अक्सर बालों को डाई करने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। नंबर 9, पेट की समस्या को दूर करें। सीलिएक रोग दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण लोग स्टार्च और गेहूं के लिए एक ग्लूटेन मुक्त विकल्प की तलाश कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अरारोट एक ग्लूटेन मुक्त पदार्थ है? ग्लूटेन मुक्त होने के कारण यह हाल के वर्षों में बहुत लोकप्रिय हो गया है। नंबर 10, इम्यूनिटी को मजबूत बनाएं। arrowroot powder के अर्क में पाए जाने वाले साइटोटॉक्सिक गुण प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में सहायता करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल Health Jagran को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।